अस्सलाम वालेकुम, this is Khaliq Mirza, your host, and you are watching Khaliq Mirza Official. Okay, so आज हम लोग कवर करेंगे इंशाअल्लाह मिड टर्म का कंप्लीट सिलेबस, जिसमें लेक्चर नंबर 19, 20 टू अप टू 22 तक हम लोग इंशाअल्लाह कवर करेंगे। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। मैं आज की जो वीडियो बनाने लगा हूँ वो मैं बनाऊँगा क्योंकि आज फर्स्ट पेपर था बच्चों का, cs201 का पेपर आज हुआ है और जो क्वेश्चन उसमें आए हैं उससे से रिलेटेड इन चैप्टर्स में से हम लोग इंशाअल्लाह टॉपिक्स कवर करेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा काम करने का फ़ायदा बिल्कुल भी नहीं है। चलें जी, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है जी ये कुछ फंक्शंस हैं, tell g, seek g, tell p and seek p. हम देखेंगे कि इन फंक्शन को जब हम अपने प्रोग्राम में लिखते हैं या लिखे हुए हमें कहीं मिल जाएंगे अगर, तो वहाँ पे ये कैसे काम करते हैं। सबसे पहले जनाब हम लोग आ, मैंने सर्च किया है यहाँ पर tell g and seek g के बारे में। तो यहाँ पर हमें बताया है कुछ यहाँ पे स्टार्ट में कि टेल जी हो, सीक जी हो और सीक पी हो, ये फंक्शन क्या करते हैं, ये सेट एंड गेट करते हैं position of get key and put pointers in a file while reading and writer writing. It means कि एक ही पोजीशन के साथ काम करते हैं, दूसरा ये कि पॉइंटर्स के साथ इनका कोई लेन देन होता है। वो क्या चीज़ है उसको थोड़ा सा हम आगे जाकर समझते हैं। तो सबसे पहले जनाब यहाँ पे टेल जी के बारे में है, इसकी अगर आपको डेफिनेशन समझ आ जाती है तो अगर आपको क्वेश्चन आए तो आप उसको ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये है कि टेल जी एक तो इस्तेमाल होता है इनपुट स्ट्रीम्स के साथ, और इनपुट स्ट्रीम का मतलब है कि जिसमें हम लोग यूज़र से इनपुट लेते हैं, and returns the current get position of the pointer in the stream. और जब वो इनपुट स्ट्रीम को इस्तेमाल करेगा टेल जी, तो वो क्या करेगा कि उसकी गेट पोजीशन जो है पॉइंटर की वो हमें दे देगा। गेट पोजीशन क्या होती है कि जो चीज़ आपने यूज़र से ली है, ठीक है, उस चीज़ को हम लोग गेट पोजीशन कहते हैं कि भाई इस वक्त हमने फ़र्ज़ करें 10 लाइन थी और उसमें से जो अभी पोजीशन ली गई, जो इनपुट लिया गया वो पड़ा है चौथी नंबर पे, ठीक है। अब गेट जो है आपके पास, यानी टेल जी क्या काम करेगा कि उस फोर्थ पोजीशन को, फोर्थ लाइन को रिटर्न कर देगा और बता देगा कि भाई इस जगह पे वो वैल्यू पड़ी है। तो ये काम है टेल जी का। इसी तरीके से हम देखते हैं कि सीक जी क्या करता है। तो सीक जी जो है वो आई ओ लाइब्रेरी है, ठीक है। आई ओ लाइब्रेरी क्या होती है कि जो हम इनपुट और आउटपुट के साथ काम करते हैं। ये क्या करता है, that allows you to seek to an arbitrary position in a file. तो ये इसकी छोटी सी डेफिनेशन है, ठीक है। इसको आप लिख लें, नोट डाउन कर लें। ऊपर टेल जी की थी उसको भी आपने नोट डाउन कर लेनी है। अब थोड़ा सा इसको देखते हैं कि सीक जी में हमें मज़ीद क्या मिलता है। कहते हैं जी seek g function moves a file's read position, ठीक है। तो क्या है, यहाँ पे पोजीशन की कोई बात हुई थी आर्बिट्रेरी पोजीशन, लेकिन आर्बिट्रेरी से क्या मतलब है कि the seek position, seek function moves a file's read position, कि जिस जगह से फाइल को रीड किया जा रहा होता है ना, रीड से मतलब ये नहीं होता कि वो पढ़ के सुना रहा है आपको, ऐसा नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि जहाँ पे वो आपका गेट पॉइंटर है उस जगह को आपके तरफ बता रहा है कि भाई उस जगह पे ये फाइल पड़ी है, यानी उसको रीड करके आपको आउटपुट दे देगा, ठीक है।
सीक पी फंक्शन क्या करता है कि वो जो फाइल अभी पढ़ रहा है ना उसको वो मूव कर जाएगा, यानी किसी और पोजीशन पे भेज देगा। आखिर पे सीक पी है, ठीक है। सीक पी को हम लोग जनाब कहते हैं कि is use to set the position of the pointer in the output sequence with the specified position. तो यहाँ पर सिंपल सी बात यह है कि ये एक तो हमारे साथ आउटपुट स्ट्रीम के साथ काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे आउटपुट सीक्वेंस आ गया तो वो आउटपुट स्ट्रीमिंग के साथ काम करेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये किस लिए काम आता है कि आउटपुट स्ट्रीमिंग के अंदर ये पॉइंटर की पोजीशन को सेट करता है, ओके। तो ये सिंपल सी इनकी जनाब डेफिनेशंस हैं, इनको भी देख लें, इनकी यूजेज मैंने आपको बता दी और बड़ा ही इसको लाजमी आपने करना है, पेपर में चीज़ें आई थी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है जी हमारे पास structure, the most important topic है। यहाँ पे पहले हम देखेंगे कि स्ट्रक्चर्स होते क्या हैं, structures in C plus plus. तो यहाँ पे भाई हमें बताया जा रहा है कि structure is the collection of variables of different data types under a single name, ठीक है, कि एक ही नाम का इस्तेमाल हम करते हैं और उसके अंदर हम मुख्तलिफ डेटा टाइप्स के साथ काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये छोटी सी इसकी डेफिनेशन है, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, इतनी डेफिनेशन को लिख लीजिएगा, इनके हिसाब से पूछ लेते हैं कि structure क्या होता है। इसमें कुछ प्रोग्राम हैं वो मैं इंशाल्लाह आपको करवाऊँगा, तो आप लोगों ने उसकी प्रैक्टिस लाजमी मेरे साथ करनी है। तो जनाब structure को बनाने के लिए सबसे पहला काम है कि उसको आपने स्टार्ट करना है स्ट्रक्ट कीवर्ड के साथ। जब ये आप लिख लेंगे उसके बाद आपने structure को कोई भी नाम दे देना है। फ़र्ज़ करें जी हम structure बनाने जा रहे हैं एक स्टूडेंट का। अब स्टूडेंट का कोई नाम हो सकता है, कोई एड्रेस हो सकता है और कोई उसका जीपीए हो सकता है। तो यहाँ पर हमने उसको वो बता देना कि भाई तीन तरह के वेरिएबल्स हैं, ओके। एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा आपने याद रखनी है और जहन में रखनी है कि structure की जो बॉडी है ना, जैसे कि करली ब्रेस है, उसके लास्ट पर आपने सेमी कॉलन लाजमी पुट करना है। अगर ये नहीं लगाएंगे तो ये एरर जनरेट कर देगा। एक चीज़ ये है कि structure के अंदर हम लोग किसी भी चीज़ को डिफाइन नहीं कर सकते, यानी हम वेरिएबल बना तो लिया हमने कि भाई नेम एक वेरिएबल है, एड्रेस एक वेरिएबल है, जीपी एक वेरिएबल है, लेकिन इस नेम के अंदर कौन सा नाम आएगा, एड्रेस के अंदर कौन सा एड्रेस आएगा, जीपीए जो है वो कितना है, ये चीज़ें हम लोग structure के अंदर डिफाइन नहीं कर सकते। जब भी हमने वेरिएबल्स को कोई वैल्यूज़ देनी है तो हमेशा structure के बाहर वो दी जाएंगी, उसको हम कहते हैं इनिशियलाइजेशन। वेरिएबल्स को कहीं और जाकर अगर आप वैल्यूज़ देंगे तो उसको हम कहेंगे इनिशियलाइजेशन। तो हमने क्या करना है कि यहाँ पे समझ लें कि एक ऑब्जेक्ट बना रहा है हमने। ऑब्जेक्ट बनाने का क्या तरीक़ाकार है कि आपने स्टूडेंट जो structure बनाया है उसी का नाम इस्तेमाल कर लेना है और आगे अपनी मर्ज़ी का कोई भी नाम लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको दो नाम बता दिए गए हैं जो कि थोड़ा सा टफ कर दिया गया है। I don't know क्यों ये VU जो है वो बच्चों के पीछे पड़ गई है। मेरे ख्याल से उनको थोड़ा सा आसान चीज़ें जो है वो करवानी चाहिए ताकि आप लोग उसको ईज़िली अंडरस्टैंड कर सकें। फिर जब आसान हो जाए तो फिर मुश्किल सौ दफ़ा करवाएं तो मसला नहीं होता। चलें कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे जनाब ठीक है, उसको बाहर डिफ़ाइन किया गया और जो भी है, मैं आपको प्रैक्टिकली में करके बताता हूँ सारा, ठीक है। ये मैंने भी किया था ताकि एरर अगर है तो निकाल दूँ। अच्छा जी, अब हम एक structure बनाने लगे हैं। तो ये जो कोड है इतना आपको मैंने पीछे करवाया हुआ सारा, तो मेरे ख्याल से इस पर टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मेन बॉडी के अंदर हम आ जाते हैं, तो हम एक structure बनाएंगे, तो हम कीवर्ड लिखेंगे स्ट्रक्ट। फ़र्ज़ करें मैं ना एक इन्फो एक नाम ले लेता हूँ, ठीक है, कि मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए किसी की। अब मुझे ना यहाँ पर चाहिए सबसे पहले उसका नाम, और मैं करेक्टर में उसको स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली जो तरीकाकार है ना ये, और आपने देखा होगा यहाँ पे कोई नंबर लिखा हुआ था, तो ये नंबर आपने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक लिखना है। यानी आप यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जो नाम है ना उसमें टोटल चालीस करेक्टर आ सकते हैं, यानी उसके नाम के चालीस हिस्से छोटे छोटे आ सकते हैं, ठीक है, चालीस से ज़्यादा नहीं हो सकते। इसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि मुझे उसका एड्रेस भी मिल जाए, और मैं चाहता हूँ कि एड्रेस थोड़ा थोड़ा लंबा भी हो तो कोई मसला नहीं, वन हंड्रेड करेक्टर्स हम उसको अलाउ कर देंगे, तो ठीक है, इतना काफ़ी है, इसको आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, इशू नहीं है। अब ये था डिक्लेरेशन। डिक्लेयर कहते हैं बना लेना वेरिएबल्स को, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि इस जो structure है इन्फो जो हमने नाम रखा है, इसका हम बनाएंगे ऑब्जेक्ट। तो उसका तरीका ये है कि आप उसका नाम जो आपने रखा है structure का उसी को लिखें, और उसके आगे स्पेस लेने के बाद कोई भी नाम लिख लें। लेट से मैं हाल ही आई लिख लेता हूँ। अब आपने क्या करना है कि इनको करना है यहाँ पे डिफाइन, ये डिक्लेयर थे, अब आउटसाइड the structure हम इसको करेंगे डिफाइन। असाइनमेंट ऑपरेटर लगा लें जनाब, करली ब्रेस लगा लें। अब सबसे पहले क्योंकि आपने नेम लिखा था तो नेम को यहाँ पे डिफाइन कर दें। मैं कहता हूँ नेम है Khaliq Mirza. तो आप नोटिस करें तो सिक्स लेटर्स ये और फाइव ये कितने हो गए, इलेवन, और बीच में स्पेस, टोटल ट्वेल्व की जगह मैंने ली है। तो पीछे जनाब मेरे पास जो है I think twenty eight remaining है। कॉमा लगा लें। अब आगे एड्रेस है, एड्रेस जनाब हम ले लेते हैं अपना सियालकोट जिंदाबाद। अब ये तो हो गया कि हमने यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया, डिफाइन भी हमने कर दिया। आउटपुट कैसे लेंगे? आउटपुट लेने के लिए आपने जो ये ऑब्जेक्ट सा बनाया है इसको आप लिखेंगे और डॉट ऑपरेटर, मैं क्लिक करूँगा, डॉट लगाऊंगा। जैसे मैंने डॉट लगाया तो उस structure के अंदर जो वेरिएबल्स थे, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि इनका नाम क्या है, वेरिएबल, नेम और एड्रेस। कहते हैं किसको आपने एक्सेस करना है, किसको कॉल करना है। मैं कहता हूँ यार नेम को कॉल करना है, सेमी कॉलन। मैं अगर इसको सी आउट कर दूँ तो मुझे ये नेम शो हो जाएगा। ये देखें जी, Khaliq Mirza साहब आ गए। ओके, अब मैं ये करता हूँ कि इसको एंड लाइन कर देते हैं, एंड अगेन मैं आई को यूज़ करूँगा, डॉट ऑपरेटर लगाऊंगा। ओके, भाई फिर से आप किसको कॉल करना चाहते हैं, मैं कहता हूँ एड्रेस शो करवा दो यार। लें जनाब, तो फर्स्ट लाइन पे वो नाम आ जाएगा और सेकंड लाइन पे वो चीज़ आ जाएगी जो आपने आउटपुट की है। तो ये थे जनाब सिंपल से स्ट्रक्चर्स। इसके बाद जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट है ना इसका पॉइंटर का, ये बड़ा ख़ास है। इसमें ना मैं देख रहा था, बड़े मज़े की चीज़ मुझे लगी थी, मैं आपको थोड़ा सा वो बताना चाह रहा हूँ। किधर हो भाई?
हाँ, ये चीज़ कि जब हम लोग देखें नॉर्मली structure बना हुआ है, वही उसने डिफ़ाइन किया हुआ चीज़ों को, ठीक है। यहाँ पे उसने बना लिया है पॉइंटर, ठीक है। अब बात आ गई पॉइंटर की, तो पॉइंटर के साथ जब आप structure का इस्तेमाल करेंगे ना तो उसमें दो चीज़ें आ जाती हैं। एक तो ये चीज़ मैंने पढ़ाई है आपको पहले भी बहुत दफ़ा कि पॉइंटर को हम असाइन करते हैं जब कोई, तो उसका सबसे पहला जो होता है वैल्यू जो होती है, एलिमेंट होता है, वो उसमें असाइन हो जाता है, उसका मेमोरी एड्रेस आ जाता है। तो ये करने के बाद दो तरीके हैं, देखें ये भी आउटपुट लिया गया है और ये भी आउटपुट लिया गया है, लेकिन इस आउटपुट में ये है कि उन्होंने कुछ ये पेरेंथेसिस के अंदर पॉइंटर और एस पी टी आर को, यानी कि जो पॉइंटर बनाया था उसको यूज़ किया, डॉट ऑपरेटर के साथ कॉल किया हुआ है। लेकिन जब वो इन चीज़ों को ना लिखते, सिर्फ पॉइंटर का नाम लिखते हैं, कोई स्टेरिक नहीं, कोई पेरेंथेसिस नहीं, तो उसके साथ फिर डॉट ऑपरेटर का इस्तेमाल नहीं होना, बल्कि एरो ऑपरेटर का इस्तेमाल होना है। तो ये एक सिंपल सा इसका कॉन्सेप्ट है जो कि मैं अभी ही देने वाला हूँ। अगर ये चीज़ आपको क्लियर हो गई तो ठीक है, इसको मैं इरेज कर रहा हूँ। ये जनाब, अब जनाब मैं यहाँ पे बना लेता हूँ एक पॉइंटर। तो पॉइंटर बनाने के लिए अगेन उसने क्या किया कि जो नाम हमने structure का रखा था वही लेना है, और पॉइंटर को आप कोई भी नाम दे दें, जैसे मैं कहता हूँ कि के कह लेते हैं जी, ठीक है, कि के नाम ही एक पॉइंटर है। अब मैं इस पॉइंटर को असाइन कर देता हूँ मेमोरी एड्रेस ऑफ आई, ठीक है। अब मैंने इस आई का, क्योंकि इस आई में मैंने डिफाइन किया था सब चीज़ों को, तो इसलिए मैंने आई को ही इसमें मेमोरी एड्रेस असाइन करना है। अब जनाब जब मैं इसको सी आउट करूँगा ना, तो आपने नोटिस करना है कि जब पॉइंटर का इस्तेमाल करूँगा तो पॉइंटर को मैं या तो पेरेंथेसिस के लिखने के बाद डॉट लगाऊंगा तो फिर मैं एक्सेस कर सकता हूँ। लेट से मैं कहता हूँ कि नेम मुझे एक्सेस करना है, तो ये देखिए मुझे नेम शो कर देगा वो, ठीक है। लेकिन इस दफ़ा डॉट लगाने के बाद उसने मुझे वो स्क्रीन शो नहीं की जो पहले की थी, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है आपने, नहीं आज तो ना आए क्या करें, ठीक है। तो ये था जनाब इस मेथड के साथ पेरेंथेसिस। अब पेरेंथेसिस के अलावा इसके बगैर अगर देखना है आपने तो क्या करेंगे, सिर्फ पॉइंटर का नाम डैश और ग्रेटर देन, ये है arrow method, calling with arrow method. तो देखें वही चीज़ है, मैं नेम को कॉल कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि भाई हमारे पास सेम आउटपुट आ गया है। तो ये था जनाब सिंपल सी टेक्निक थी structure के साथ, कोई मुश्किल नहीं है। अगर आपने पीछे और लेक्चर सारे मेरे किए हुए हैं तो ये बच्चों का खेल आपको लगेगा यकीनन। बाकी साइज़ ऑफ और ये सब चीज़ें मैंने करवा दी थी, ठीक है। लेक्चर नंबर 21 पर आ जाएं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। बिट मैनिपुलेशन देखें जी, बिट मैनिपुलेशन जो है कहते हैं कि बिट्स के साथ हम काम किस तरीके से करते हैं, ठीक है। इसमें ज़ीरो और वन का सारा का सारा कॉन्सेप्ट है जनाब, कि ज़ीरो के साथ क्या होता है, वन के साथ क्या होता है। तो इसको मैं थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूँ ताकि आपके जहन में सारी चीज़ें बैठ जाएँ।
बिट्स के लिए ना हमारे पास ये जनाब बिट मैनिपुलेशन के कुछ ऑपरेटर्स हैं। पेपर में आपको चीज़ पूछ सकते हैं कि भाई बिट मैनिपुलेशन ऑपरेटर कौन कौन से, कोई से दो से तीन ऑपरेटर बता दें। तो उसमें जनाब सबसे पहले ये है and bit wise and operator, bit wise or operator, उसको हम इस तरीके से डोनेट करते हैं इस निशान के साथ। एंड एक्सक्लूसिव और को हम इस ऑपरेटर के साथ कहते हैं। नॉट ऑपरेटर है, लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट है। बड़ा ही आसान सा काम है। जो ट्रुथ टेबल है ना वो डिस्कस किया गया है कि एंड और एंड नॉट का और एक्सक्लूसिव और का। इसमें आई थिंक आपको सारी चीज़ें आती होंगी कि एंड ऑपरेटर में वन कब आता है कि जब दोनों तरफ वन हो, और में वन कब आता है कि जब किसी एक तरफ भी वन होगा तो फिर भी आंसर उसका वन आ जाएगा। बिट वाइज एक्सक्लूसिव और में वन कब आता है कि जब दोनों साइड डिफरेंट हों, यानी एक साइड पे ज़ीरो एक साइड पे वन होगा तो वन आंसर आएगा, या वन पहले आ जाएगा ज़ीरो, या लेकिन दोनों चीज़ों का डिफरेंट होना लाजम है अगर आप एक्सक्लूसिव और को इस्तेमाल कर रहे हैं। नॉट का काम जनाब ये होता है कि अगर तो वन है तो उसको ज़ीरो में कन्वर्ट कर देगा, अगर तो ज़ीरो है तो उसको वन में कन्वर्ट कर देगा। आगे रह गया जी लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट। लेफ्ट शिफ्ट कहते हैं कि भाई इधर से चीज़ उठाओ और लेफ्ट साइड पे फेंक दो, राइट को कहते हैं जी राइट साइड चीज़ उठाओ और उधर फेंक दो। तो इसको थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बता देता हूँ राइट एंड लेफ्ट लेफ्ट का, ताकि ये आपकी सरदर्द ख़त्म हो जाए सारी की सारी। किधर हो भाई? अच्छा आई थिंक लेफ्ट किधर गया? हाँ, शिफ्ट ऑपरेटर आगे चले गए। चलिए उससे पहले जो टॉपिक्स हैं मैं उनको थोड़ा डिटेल में बता दूं। बिट फ्लैग्स, देखें जी जहाँ पे बात आ गई बिट्स की वहाँ पे बात आ गई वन और ज़ीरो की, कोई दूसरी तीसरी बात नहीं है, वन एंड ज़ीरो ही है, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर क्या है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे ना कुछ ये अपने रजिस्टर्स हैं, फंक्शंस हैं कि R W X, R X और आर डब्ल्यू। ये क्या करते हैं जनाब, इसको हम कहते हैं कि ये जो आर डब्ल्यू एक्स फंक्शन है ना आपका, ये एक ऐसे सिंबल है जो कि रीड, राइट और एग्जीक्यूट परमिशन देते हैं फाइल को। तो ये इनका छोटा सा काम है जनाब, ये आपने यहाँ पर कर लेना है। विल बी ज़ीरो, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ इतना ही है। मास्किंग क्या है, देखें जी आ, सिंपल सी चीज़ है। जब ना मैं आपको आसान सी बात बताता हूँ, जब आप कोई पासवर्ड या ईमेल लिखते हैं अपना और जब आप सेंड करते हैं या रजिस्टर कर रहे होते हैं अपने आप को, नया अकाउंट बना रहे होते हैं, तो आपकी जो प्राइवेसी है वो छुपी होती है पासवर्ड में। जो वेबसाइट बनाने वाला है ना वो भी आपका पासवर्ड उठा सकता है, चोरी कर सकता है, लेकिन कुछ ऐसी मास्किंग है, अब मास्किंग उसको नाम दे सकते हैं यहाँ पे। मास्किंग कहते हैं ऐसी चीज़ को कि जो कि आपके उस पासवर्ड को भी इनक्रिप्ट कर देता है। और इनक्रिप्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि आपका जो पासवर्ड आपने लिखा होता है ना, ठीक है, जैसे मैं देखता हूँ खलीक वन टू, ये मेरा पासवर्ड है, लेकिन जब ये पासवर्ड मेरा जाएगा डेटाबेस में तो मैं चाहता हूँ कि वो एक कोड में कन्वर्ट हो जाए, किसी ख़ास किस्म के अजीब से कोड में, उसको कहते हैं इनक्रिप्शन, कि आपके डेटा को एक मुख्तलिफ कोड में बदल देता है, बड़े लंबे चौड़े, ताकि कोई उसको रीड ना कर सके, ठीक है। तो उसी कोड को दोबारा से असल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करने को हम लोग कहते हैं डिक्रिप्ट। तो इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट ये दो लफ्ज़ हैं जनाब, और मास्किंग का मतलब यही होता है कि आपकी प्राइवेसी को मेंटेन रखा जा सके। आप बेशक ये सब पढ़ सकते हैं इसमें, जो वैसे मैंने आपको सारा बता दिया, इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है वैसे। Okay, so what is next. हाँ, ये लिख के देखें। अब कहते हैं कि जी इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट करने के लिए हमें कौन सा ऑपरेटर चाहिए, जो हमें एक्सक्लूसिव और यानी कि ये वाला जो सिंबल है इसका इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि हम अपने पासवर्ड्स को इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट कर सकें। ओके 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 ओके, इसमें कुछ नहीं है पढ़ने वाला, ठीक है। अनसाइंड इंटीजर जनाब, इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ तक ना आपको पता है कि सिंपल इंटीजर कैसे बनाया जाता है जी। वेरिएबल इंट ले लें, आगे वेरिएबल्स के नाम लिख लें, इसमें आई जे के जो है वो फिलहाल नॉर्मल है, लेकिन अगर हम इस इंट के पीछे अनसाइंड का कीवर्ड लिख देंगे तो क्या होगा, ठीक है। कहते हैं कि बिट अगर ज़ीरो हो तो वो पॉजिटिव कंसिडर किया जाता है, अगर बिट वन हो तो वो नेगेटिव कंसिडर किया जाता है इसमें, ठीक है, जो कि यहाँ के मुताबिक है, यानी उसमें पॉजिटिव एंड नेगेटिव के चांसेस होते हैं। लेकिन जब आप वेरिएबल के डेटा टाइप से पहले अनसाइंड लगा देंगे तो वो हमेशा पॉजिटिव ही ट्रीट करेगा, वो नेगेटिव नहीं हो सकता। ये अनसाइंड इंटीजर का कॉन्सेप्ट है, दैट्स इट। अच्छा जी, शिफ्ट ऑपरेटर की मैं बात कर रहा था। आप नोटिस करिएगा कि यहाँ पर अभी हम लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, मैं दिखा देता हूँ, ये देखें लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर जनाब वन पड़ा फिलहाल इधर, और हमेशा शिफ्टिंग अप्लाई होती है वंस के ऊपर, जीरो पे तो कुछ होता ही नहीं ना, वंस के ऊपर होती है। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करें तो अगर हम लेफ्ट इसके ऊपर शिफ्ट ऑपरेटर करेंगे लेफ्ट वाला, तो ये यहाँ से उठकर अपनी पोजीशन बदल लेगा उससे पीछे, यानी वन टाइम वो बैकवर्ड आ जाएगा, पीछे आ जाएगा लेफ्ट साइड पर। अगर आप दोबारा उस पर शिफ्ट ऑपरेटर लगाएंगे तो फिर एक दफ़ा वो पीछे आ जाएगा, और जो जगह खाली कर रहा है ना अपनी, वो वहाँ पे ज़ीरोज़ आ जाते हैं। और यही कॉन्सेप्ट जनाब आपको यहाँ पर राइट शिफ्ट के साथ मिलता है कि अगर आपके पास वंस हैं दो, तो वो दोनों एक टाइम पे आगे आएंगे और एक सेल में यानी आगे चले जाएंगे। पहले दो इधर थे ना, अभी दोनों उठेंगे और नेक्स्ट इन दो के ऊपर आ जाएंगे, और जो जगह खाली हुई वहाँ पे ज़ीरो आ गया। अब जब दोबारा से उसके ऊपर आपने राइट शिफ्ट अप्लाई किया तो वो वहाँ से भी उठ के तो आगे आ गए, तो जगह खाली हुई वहाँ पे ज़ीरो आ गया। तो ये शिफ्टिंग का काम होता है कि वो वन सेल आगे चले जाते हैं या पीछे आ जाते हैं। ये सिंपल सा इनका जनाब काम है। लेफ्ट शिफ्ट को हम लोग इस सिंबल से डिनोट करते हैं और इसको हम लोग इस सिंबल से डिनोट करते हैं। सिंपल सी कहानी होगी, ख़त्म हो गया चैप्टर। लेक्चर नंबर 22 में जनाब कुछ भी नहीं है, वो जो हमने पिछले 21 चैप्टर पढ़े हैं ना, वो सारे के सारे इसी में उन्होंने कवर करवाए हुए हैं। तो ये था जनाब हमारा मिड टर्म का टोटल सिलेबस। आप सब लोगों को बेस्ट ऑफ लक एग्जाम्स के लिए। तो अल्लाह पाक आसानी फरमाए, ठीक है, आप लोगों की मुश्किलें ना आए आपके आगे बिल्कुल भी। और दूसरी चीज़ ये कि आप लोगों की सपोर्ट रही, आप लोगों ने हमारे चैनल को देखा, उसको दोस्तों तक पहुँचाया, पसंद किया, इसका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और इसके साथ एक बस जाते जाते भी कर रहा हूँ कि भाई चैनल सब्सक्राइब नहीं ना किया तो कंजूस ना बनने, अब कर दें। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़ फिर।